मैं तुमसे मिलने आया था, पर तुमने कुछ कहा भी नहीं, और फिर मैं वहाँ से चला आया, पर अब ऐसा मत करना, अब जब मैं आउँगा, तो तुम होगे और मैं होगा, मुझे पता है कि तुम्हें मुझसे मिलकर बहुत खुशी होती है, और तुम बहुत खुश होगे, और तुम बहुत सुकून महसूस करते हो। यही वज़े है कि मैं बार-बार अपने बच्चे से मिलने चला आता हूँ। मेरे साई सचरित का पारायन जरूर करना, हर दिन करना, चाहे थोड़ा सा करो, पर करना जरूर। यह तुम्हें मन की शान्ति प्रदान करेगा, और मेरी जगे यह तुम्हारे साथ भी रहेगा, मैंने इस ग्रंथ में स्वयम को रखा है, साइथ तुम्हें नहीं पता है, इसलिए बता रहा हूँ। मैं साइश अचरित के जरिये भी तुमसे बात करता हूँ, ताकि तुम कभी भी अपने आपको अकेला ना मैसूस कर सको, और हाँ साथ ही साथ मेरी उदी का सेवन भी रोज करना, कभी छोड़ना मत इसको, रोज जल में मिलाकर इसका सेवन करना, अपने माथे पर लगाना, ये तुम्हें हर बीमारी से, हर परिशानी से दूर रखेगी, तुम्ता किसी तरह का कोई भी रोग आने ही नहीं देगी, ये एक ओसदी है जो तुम्हारे लिए बनी है, इसलिए तुम हमेशा इसका सेवन करो, ताकि तुम्हारा कभी कुछ बुरा हो ही ना सके, तुम्हें कोई कस्ट ना हो, इसलिए अभी के लिए अपने नीद पूरी लो और खुश रहो, शुबरात्री मेरे बच्चे